hello doston, main Ranjan Kumar ABC electronics में आपका बहुत बहुत swagat karta हूं। तो आज की video में हम लोग जानेंगे कि circuit में कौन से component के open होने से सप्लाई हमारी रुक जाता है और कौन से component के short होने से हमारा सप्लाई शॉर्ट हो जाता है। तो देखिए, इस circuit में मैं आपको समझाऊंगा। तो circuit कोई सा भी हो, तरीका सेम रहेगा। तो देखिए क्या करना रहता है कि अगर एसी सप्लाई हो तो एसी सप्लाई में जो भी component लगा होगा, न्यूट्रल और फेस में जो भी component लगा होगा उसके शॉर्ट होने से हमारा सप्लाई शॉर्ट हो जाएगा। और डीसी हो, माइनस और प्लस वाले सप्लाई में जो भी component लगा होगा उसके शॉर्ट होने से हमारा माइनस प्लस सप्लाई शॉर्ट हो जाएगा। तो ऐसे सप्लाई शॉर्ट हो जाता है। तो हम circuit में वो कौन कौन सा component होता है ये जानेंगे। तो देखिए यहाँ से जैसे मान के चलिए कि circuit है तो हमारा यहाँ से इन होता है न्यूट्रल और फेस। देखिए यहाँ से इन होता है इस circuit में। आपका कोई भी circuit हो उसमें एसी अगर इन होता हो तो न्यूट्रल फेस इन होगा, जहां से इन होगा वहां से हम चेक करेंगे। तो देखिए इस circuit में यहाँ से एसी इन हो रहा है न्यूट्रल और फेस। तो इसको उल्टा करके देखिए तो यहाँ पे देखिए न्यूट्रल और फेस में ये component लगा हुआ है। तो अगर ये शॉर्ट हो जाता है तो हमारा न्यूट्रल फेस शॉर्ट होने से एसी सप्लाई शॉर्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ चार डायोड लगा हुआ है। देखिए अब ये चार डायोड में भी हमारा न्यूट्रल और फेस एंटर हो रहा है। तो हमारा ये चार डायोड अगर शॉर्ट हो जाए, कोई सा भी डायोड शॉर्ट हो जाएगा तो हमारा सप्लाई एसी जो है वो शॉर्ट हो जाएगा। अब ये डायोड जो लगता है ये ब्रिज रेक्टिफायर कि हमारा एसी को डीसी में कन्वर्ट करता है। अगर इसके बारे में नहीं जानते हैं तो वीडियो आई बटन में मिल जाएगा ऊपर, वो वीडियो आप लोग देख सकते हैं। तो देखिए ये एसी को डीसी में बदल देता है। तो डीसी में ये कैपेसिटर लगा हुआ है क्योंकि ये कैपेसिटर सिर्फ डीसी वोल्ट में ही काम करता है। तो देखिए कैपेसिटर का यह पट्टी वाला साइड माइनस होता है और बाकी इधर प्लस हो जाता है। तो इसको उल्टा करेंगे तो देखिए यहाँ पे प्लस हो गया और यहाँ पे माइनस हो गया। तो ये अगर ये भी शॉर्ट हो जाए तो हमारा डीसी सप्लाई शॉर्ट हो जाएगा। अब यहाँ से डीसी बन गया है तो ये माइनस प्लस पे लगा हुआ है ये कंडेंसर, ये प्लस है और ये माइनस है। तो ये शॉर्ट होने से हमारा ये कंडेंसर शॉर्ट हो गया तो हमारा सप्लाई शॉर्ट हो जाएगा। अब यहाँ से जैसे सप्लाई आगे बढ़ता है तो देखिए यहाँ ये ट्रांसफार्मर में एंटर होता है। ये सीएफएल मिनी इन्वर्टर का बोर्ड है। तो ये ट्रांसफार्मर जो है जो बैटरी को चार्ज करता है। तो ये सप्लाई यहाँ से होके ऐसे प्रिंट से हमारा जिसमें आया इस पिन में, उसके बाद डीसी जो है वो यहाँ से चला और ऐसे आके इस पिन में एंटर हो गया। तो अगर ये भी ट्रांसफार्मर शॉर्ट हो जाता है तो हमारा डीसी सप्लाई शॉर्ट हो जाएगा। अब ये सप्लाई इस पिन से यहाँ पे आता है और ऐसे इस आईसी में एंटर हो जाता है। देखिए ये जो आईसी लगा हुआ है और ये माइनस की सप्लाई देखिए यहाँ से ऐसे होके और इस पिन में एंटर हो गया। तो अगर ये आईसी शॉर्ट हो जाता है फिर भी हमारा माइनस और प्लस सप्लाई शॉर्ट हो जाएगा। अगर डीसी सप्लाई हो तो माइनस प्लस में जो भी component लगा होगा या माइनस प्लस उसमें इंटर हो रहा होगा उस component में, उसके शॉर्ट हो जाने से हमारा सप्लाई शॉर्ट हो जाता है, वो component कोई सा भी हो। तो अगर सर, circuit शॉर्ट होता हो तो सिर्फ ये ध्यान दीजिए कि हमारा कौन सा component में माइनस प्लस एंटर हो रहा है या एसी न्यूट्रल फेस एंटर हो रहा है। शॉर्टिंग के लिए मल्टीमीटर से चेक करेंगे, अगर शॉर्ट होगा तो बीप की आवाज आएगी। तो अगर आपका यहाँ शॉर्ट हो जाता है यहाँ पे कोई सा भी component, तो आपका माइनस प्लस दोनों में बीप की आवाज आएगी। तो सारे component को ओपन करके मतलब circuit से निकाल निकाल के और देखेंगे, जो component शॉर्ट होगा उसको circuit से आप बाहर कर देंगे तो हमारा यहाँ पे माइनस प्लस पे शॉर्ट circuit नहीं बताएगा और वो component चेक करेंगे तो उसमें बीप की आवाज आएगी तो component शॉर्ट होगा। तो ऐसे करके हम शॉर्ट सप्लाई को ठीक करते हैं, एसी हो या डीसी हो। एक बात और देखिए, ये चार डायोड लगा हुआ है तो ये इसके जगह पे कोई कोई circuit में ये डायोड यूज किया जाता है। देखिए यहाँ पे ये, अब देखिए यहाँ से circuit सेम है, आप देख सकते हैं दोनों circuit सेम है देखिए, लेकिन इसमें ये चार डायोड यूज किया गया है और इसमें इसी चार डायोड के जगह पे ये एक पार्ट्स यूज किया जाता है। तो ये भी सेम है, चार डायोड का काम करता है और यहाँ न्यूट्रल फेस इंटर होता है और इधर से माइनस और प्लस आउट हो जाता है। इस component के बारे में भी नेक्स्ट video में मैं बताऊंगा ये कैसे काम करता है, इसको चेक कैसे करते हैं। तो देखिए यहाँ से ये भी आउट हुआ तो इधर से प्लस और माइनस आउट कर देता है। ये component अगर शॉर्ट हो जाए तो भी हमारा न्यूट्रल और फेस शॉर्ट हो जाता है। तो ऐसे करके चेक करते हैं। अब जो ओपन हो जाता है तो सप्लाई हमारा कैसे रुक जाता है वो समझिए। यहाँ तक समझ लिए। अब ये सप्लाई यहाँ से एंटर होके यहाँ इस पिन से आउट होगा। जैसे इसमें चार पिन है तो यहाँ से एंटर होता है और इधर दो पिन से आउट होता है हमारा। ये दोनों पिन है जो कि हमारा यहाँ ये और ये पिन है। देखिए इधर ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, ये दोनों पिन से सप्लाई आउट हो रहा है। अब ये सप्लाई आउट हुआ तो अब देखिए ये सप्लाई यहाँ आया तो ये सप्लाई यहाँ पे आके रुका, तो यहाँ पे देखिए ये कंडेंसर लगा हुआ है, ये माइनस और इधर वाला प्लस, यानी कि ये माइनस और ये प्लस, तो ये यहाँ पे है। तो अब देखिए ये सप्लाई ट्रांसफार्मर का ये पिन है और ये प्रिंट है, यहाँ से यहाँ एक component लगा हुआ है, देखिए ये देखिए ये डायोड जो है, ये डायोड लगा हुआ है, तो ये डायोड यहाँ से सप्लाई को यहाँ बढ़ाएगा, लेकिन अगर ये डायोड ओपन हो जाए तो ये सप्लाई हमारा यहीं पे रुक जाएगा, इधर नहीं बढ़ेगा। तो अगर सप्लाई चेक करेंगे, अगर यहाँ से यहाँ नहीं बढ़ रहा है तो ये सप्लाई यहीं रुक गया, यानी कि इस component के open होने से हमारा सप्लाई पीछे ही रुक जाएगा। अगर ये सही है तो सप्लाई यहाँ पे आ गया, यहाँ से यहाँ एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, देखिए ये वाला, तो ये रेजिस्टेंस लगा हुआ है, तो फिर ये रेजिस्टेंस अगर सही है तो सप्लाई को यहाँ पास कर देगा। अगर ये रेजिस्टेंस ओपन हो जाएगा तो हमारा सप्लाई यहीं पर रुक जाएगा, यहाँ पास नहीं करेगा। अगर ये सही है तो यह सप्लाई पास कर देगा। अब देखिए ये डायोड लगा हुआ है यहाँ पे, देखिए ये डायोड है, तो ये डायोड सही है तो हमारा सप्लाई इधर पास कर देगा। देखिए ये डायोड इधर सप्लाई पास कर देगा। अगर ये ओपन हो जाएगा तो ये सप्लाई यहीं पे रुक जाएगा। ये सब component जो है हमारे सप्लाई को आगे बढ़ा रहा है, तो ये component ओपन हो जाता है तो हमारा सप्लाई यहीं पे रुक जाता है। तो जो component से सप्लाई हमारा आगे बढ़ता है उस component के ओपन होने से हमारा सप्लाई वहीं पे रुक जाएगा। तो हम circuit ट्रेसिंग का जो पीछे वाला वीडियो बताया था, तो इसी आधार पे हम फॉल्ट को पकड़ते हैं circuit में कि जैसे सप्लाई हमारा कहाँ तक पहुंच रहा है। अगर जहाँ सप्लाई रुक जाता है तो वो component को हम चेक कर लेंगे कि वो ओपन तो नहीं हो गया है। अगर ओपन हो गया है तो उसको बदल देते हैं। तो इस तरीके से हमें सप्लाई को रिपेयर करना है और ठीक करना है। एक दोस्त का कमेंट आया था कि ये चार्जिंग ट्रांसफार्मर कैसे चेक किया जाता है वो बताइए। तो देखिए इसको circuit में लगा हुआ भी चेक कर सकते हैं आप और बाहर भी निकाल के चेक कर सकते हैं। तो देखिए circuit में चेक करना है तो कैसे करेंगे, मल्टीमीटर को ये कंटिन्यूटी रेंज में लगा लीजिए। देखिए यहाँ पे ये बीप साउंड आएगा। उसके बाद ये जो चार्जिंग ट्रांसफार्मर है इसका एक तरफ चार पिन होता है और एक तरफ दो पिन होता है। देखिए तो इसको सर, सिंपल सा circuit में लगा हुआ चेक कर लेंगे। तो देखिए ये दो पिन है, देखिए इस पे बीप की साउंड आनी चाहिए तो ये सही होगा। देखिए बीप साउंड आ रही है, यानी कि ये दोनों पिन सही है। अगर ओपन होगा तो बीप की साउंड नहीं आएगी। उसके बाद ये दो पिन चेक करेंगे, देखिए ये भी सही है। उसके बाद एक तरफ दो पिन होता है तो ये दोनों पिन को चेक कर लेंगे। देखिए ये बिल्कुल सही है। अगर ओपन होगा तो बीप की साउंड नहीं आएगी। अगर इसको बाहर निकाल के भी चेक करना चाहें तो देखिए यही ट्रांसफार्मर बाहर निकला हुआ है। एक तरफ चार पिन है, एक तरफ दो पिन है, तो ये दोनों पिन को चेक करेंगे।
देखिए बीप साउंड आ रही है, यानी कि ये दोनों पिन सही है। अब दो दो पिन को चेक करेंगे, ये दोनों पिन भी सही है। अगर open होगा तो बीप साउंड नहीं आएगी। उसके बाद इस दोनों पिन को चेक करेंगे, ये भी सही है, open होगा तो बीप साउंड नहीं आएगी। अब ये चारों को आपस में नहीं बताना, ये दो पिन तो बताना ही चाहिए, ये तो बताएगा ही बताएगा, लेकिन इस पिन से इस पिन को नहीं बताना चाहिए, इस पिन को नहीं बताना चाहिए। अगर ये दोनों पिन बता रहा है तो यानी कि ये ट्रांसफार्मर शॉर्ट हो जाता है। तो आपका यहाँ से ये सारे पिन पे बीप की साउंड आए तो ये ट्रांसफार्मर शॉर्ट हो जाता है। तो ऐसे करके इस ट्रांसफार्मर को चेक करते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को समझ में आ गया होगा। फिर भी कोई सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट जरूर करिए, मैं रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। वीडियो पसंद आया हो तो इसको LIKE SHARE कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, ऑल बेल को जरूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाए। तो मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, thank you.